तो Aaj hum seekhenge kese krte h अपने मैक के अंदर हिडन फाइल्स को व्यू। तो आप चाहे तो इसको व्यू एंड अनव्यू कर सकते हैं। तो हम इस डायरेक्टरी के अंदर जो कि कोड बाइंड है उसके अंदर देखने वाले हैं कि इसके जो हिडन फाइल्स है उसको हम कैसे व्यू कर सकते हैं। तो इसके अंदर चेक कर लेते हैं। तो बेसिकली कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ पे हिडन फाइल्स चेक करने के लिए command shift plus period की को यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कर लेते हैं हम command shift and period click को की को क्लिक एंड जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे कुछ फाइल्स हमको विजिबल हो जाती है, जैसे कि ये वाली एंड चार पांच फाइल्स हमको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो ये जो फाइल्स है ये हमारी हिडन फाइल्स थी एंड हिडन फोल्डर्स थी जो कि अभी हम देख पा रहे हैं। एंड एक और चीज़ है, हम इसको नोटिस कर पाएंगे कि ये फाइल स्टार्ट होती है डॉट से। तो डॉट फाइल्स जितने भी होती हैं वो जो भी फाइल्स डॉट से शुरू होती है वो सब होती हैं हिडन फाइल्स। तो अभी आप यहाँ पे व्यू कर पा रहे हैं, तो इसको वापस हाइड कैसे करना है, लेट्स सी एंड कर लेते हैं इसको हाइड। तो हाइड करने के लिए बहुत ही सिंपल स्टेप है, वापस आपको सेम करना है कमांड शिफ्ट प्लस पीरियड की। तो ये मारने के बाद आपका यहाँ पे फाइल्स ऑटोमेटिकली वापस हाइड हो जाता है। तो बहुत ही सिंपल स्टेप है। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी एंड ऐसी एक और वीडियो के लिए हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में।